चीनी ऑटोमोबाइल कंपनी वुलिंग ने हाल ही में अपनी Hongguang mini EV electric car को मिले जबरदस्त रिस्पांस की घोषणा की थी और अब कंपनी ने मिनी इलेक्ट्रिक कार की दुनिया में नया खिलाड़ी उतार दिया है। वुलिंग ने इस मिनी इलेक्ट्रिक कार को nano ईवी के नाम से लॉन्च किया है। यदि आप भारतीय हैं तो आप इस नाम से परिचित होंगे। भारतीय ऑटोमोबाइल कंपनी टाटा ने भी कुछ साल पहले अपनी सबसे छोटी और सबसे सस्ती कार nano को भारतीय सड़कों पर उतारा था। हालांकि वुलिंग की nano ev उससे काफी अलग है। ये न सिर्फ सबसे छोटी इलेक्ट्रिक कार होगी बल्कि दुनिया की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार भी हो सकती है। nano ev की कीमत बीस हजार युआन यानी करीबन दो लाख तीस हजार रूपए से ज्यादा नहीं रहने वाली। इसका मतलब है कि nano ev की कीमत वास्तव में मारुति Alto से भी कम हो सकती है। इतना ही नहीं, nano ev निश्चित तौर पर चीन में सबसे ज्यादा बिकने वाली कॉम्पैक्ट इलेक्ट्रिक कार है। Nano EV Wuling Hongguang mini EV से भी सस्ती कार होगी। कंपनी ने इस कार को 2021 तियानजिन इंटरनेशनल ऑटो शो में पेश किया था। nano ev का एक लिमिटेड एडिशन भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम nano ev डिज्नी ज़ूटोपिया रखा गया है। इस एडिशन की केवल 5000 यूनिट ही बनाई जाएगी। यह एनिमेशन फिल्म ज़ूटोपिया की थीम पर आधारित है। इस एडिशन में ज़ूटोपिया फिल्म के किरदारों के डिटेल्स और स्पेशल बेज लगे हैं। इसे जुड़ी पाउडर और निक ग्रीन कलर ऑप्शन में पेश किया गया है और इसकी कीमत उनसठ हजार आठ सौ चीनी युआन यानी लगभग छह लाख सतासी हजार चार सौ सैतालीस रूपए है। अर्बन यूज के हिसाब से बनाई गई इस कार में सिर्फ दो सीट्स दी गई है। इस कार का टर्निंग रेडियस चार मीटर से भी कम है। डायमेंशन की बात करें तो nano ev की लंबाई दो हजार चार सौ सत्तानवे एम एम, चौड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस एम एम और ऊंचाई सोलह सौ सोलह एम एम है, यानी साइज में टाटा nano से भी छोटी कार होगी। टाटा nano की लंबाई तीन मीटर से अधिक ज्यादा है। इसमें सोलह सौ एम एम का व्हील बेस मिलेगा। इस कार की टॉप स्पीड हंड्रेड के एम पी एच है। nano ev में I P sixty seven certified twenty eight K W H lithium ion battery दी गई है। इस छोटी इलेक्ट्रिक कार को एक बार फुल चार्ज करके तीन सौ पाँच किलोमीटर तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। इसे रेगुलर दो सौ बीस वोल्ट सॉकेट के जरिए फुल चार्ज करने में साढ़े तेरह घंटे का समय लगता है। वहीं six point six K W A C charging के जरिए इसे सिर्फ साढ़े चार घंटे में चार्ज किया जा सकता है। फीचर्स की बात करें तो nano ev में reversing camera, tyre pressure monitoring system, AC, keyless entry system, LED headlights और सेवन इंच की डिजिटल स्क्रीन मिलती है। तो दोस्तों ये थी दुनिया की सबसे छोटी और सस्ती इलेक्ट्रिक कार। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल सुपर कार इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Take care, bye.